एक चिठी आई और खुल गई पोल जिहां हिमाचल में सरकारी जमीन पर गैर कानूनी कबजा करने वालों की शामत आ चुकी है अब इन धोके बासों की खेर नहीं क्यूंकि कोट को इन सब की चतुराई की जानकारी मिल चुकी है दरसल शिमला हाई कोट के मुख्य न्यायधीश के नाम एक चिठी आई इस चिठी में जो जो बातीन लिखी गई थी उन्हें पढ़कर न्यायधीश भी हैरान रहे गए चिठी में दावा किया गया है कि उपरी शिमला के कुछ दबंग और प्रभावशाली लोगों ने सरकारी जंगलों से पेड काट कर सेब के बगीचे स्थापित कर दिये है एक मामला 2014 का है चिठी में मिली जानकारी के बाद कोट ने तुरंत उस चिठी को जनहत याचिका की तौर पर स्विकार कर सरकार को एक एक इंच सरकारी जमीन से कब्जे हटाने के निर्देश दिये सरकार ने चोटे कब्जे धारियों के खिलाफ तो सख्त एक्शिन ले लिया लेकिन बड़े प्रभाफशाली लोगों पर कारवाई से परहिस करती रही जब कब्जा धारियों पर उचित कारवाई नहीं हुई तो कोट ने नारास की जाहिर की इसके बाद सेना की एको टास्क फोर्स को कब्जा छुडवाने की जिम्मेदारी दी गई जानकारी के मुताबिक इन प्रभाफशाली लोगों ने 2800 बीघा जमीन पर कब्जा कर लिया है यही नहीं इस जमीन पर पक्के निर्मान भी किये गए हैं और बिजली पानी के कनेक्शन भी लगवा लिये गए है आंकडू के मुताबिक साल 2014 के बाद से ऐसे मामलों को लेकर 2526 FIR दर्श की गई थी 2522 मामले नियाएक दंडा धिकारियों के सामने पेश किये गए कुल मामलों में से 1811 मामले विभन वन मंडला धिकारियों के सामने पेश हुए इन मेंसे 1416 मामलों में बेदखली आदेश पारिट के गए हैं स्टेटिस रिपोर्ट के मुताबिक 933 मामलों में 867 हेक्टेर से ज्यादा जमीन से कबसा हटाया गया था अलग-अलग जिलों में अवैथ कबसों के आंकड़ों की बात करें तो शमला में अवैथ कबसों का आंकड़ा 3280 है कुल्लू में 2392 और कांगड़ा में ऐसे मामलों की संख्या 1757 है इनने लोगों ने 10 बीखा से कम भूमी पर अतिक्रमन किया हुआ है हुगोर तलब है कि हिमाशिल हाइकोट ने अक्तूबर 2018 में एक एहम आदेश देते हुए पांच बीखा समीन पर कबसे को नियमित करने का आदेश दिया था सरकारी वन भूमी पर पांच बीखा समीन पर अवैथ कबसे को नियमित करने के लिए राजसरकार ने नीती बनाई थी हिमाशिल पर देश भूमी राजस्व अधिनियम 1954 और राजसरकार की बनाई गई नीती के मुताबिक लोग अवैथ कबसों के तौर पर पांच पांच बीखा सरकारी वन भूमी को नियमित करवाने का हक रखते हैं देश भर में सरकारी भूमी पर अवैध कबजों के मामले लगातार सामने आते रहते हैं लेकिन पहाडी प्रदेश और चोटा प्रदेश होने के कारण हिमाशल प्रदेश में मामले अलग तरह के हैं यहां अधिकतर भूमी बन विवाग के अधीन हैं सरकार ने पांच बीघा तक के अवैध कब्जों को नियमित करने का कानून तो दे दिया लेकिन जिन लोगों पर हजारों बीघा जमीन को हत्याने का आरोप है उन लोगों पर कारवाई कब होगी होगी भी या नहीं ये आने वाला समय ही बताएगा ETV भारत के लिए शमना से राजेंदर शर्मा की रिपोर्ट